हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ महाराष्ट्रियन स्टाइल kande pohe की रेसिपी। तो चलिए फिर देखते हैं इसे बनाने के लिए क्या क्या चीज़ें लगती है।
लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम मोटे वाले पोहे लिए हैं। हमें जब भी पोहे बनाने हैं तो हमें मोटे वाले ही पोहे का यूज़ करना है, जिससे हमारे पोहे जो है वो बहुत खिले खिले बनेंगे। और अब पोहे हमारे डूब जाए इतना पानी हमें डालकर पोहे को अच्छे से धो लेना है। बहुत ज़्यादा देर तक इसमें पानी नहीं रखे और ना ही इसे भिगोना है। तुरंत इसका पानी निकाल देंगे और अब इसे साइड में रख देते हैं। और उसी के साथ एक मीडियम साइज़ का प्याज कट कर लिया है, दो से तीन हरी मिर्च कट कर ली है, थोड़ा सा कड़ी पत्ता, आधी कटोरी मूंगफली, थोड़ा सा हरा धनिया और आधा नींबू लिया है। और साथ ही जीरा, राई, आधी छोटी चम्मच शक्कर और हल्दी पाउडर ली है। गैस पर एक कढ़ाई रख देंगे गरम करने के लिए, उसमें एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे और तेल गरम हो जाने पर हम उसमें आधा छोटा चम्मच राई डाल देंगे और साथ ही आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। राई जीरा को अच्छे से तड़कने दे। पोहे बनाने के लिए जो है वो बहुत ज़्यादा तेल नहीं यूज़ करना है, नहीं तो हमारे पोहे जो है वो बहुत ऑयली ऑयली बनेंगे और खाने में भी अच्छे नहीं लगेंगे। राई और जीरा तड़क जाने पर इसमें मूंगफली डाल देंगे और मूंगफली को हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। लगभग आधे मिनट तक मूंगफली को भून लेने के बाद इसमें हरी मिर्च डाल देंगे और हरी मिर्च और मूंगफली दोनों को अच्छे से भून लेंगे तब तक जब तक इनका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए, और साथ ही कड़ी पत्ता डाल देंगे। और अब इन सबको अच्छे से लगभग आधे मिनट तक भून लेंगे। और जब ये सारी चीज़ें अच्छे से भुन जाए तो इसमें कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज को भी हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। प्याज जब हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसमें पाव चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच नमक डाल देंगे और अब इसे अच्छे से मिक्स कर दें। जब ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से भुन जाती है तो इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। और इसे मिक्स कर लेने के बाद इसमें आधा छोटा चम्मच शक्कर डाल देंगे और शक्कर को मिक्स कर देंगे। और बस फिर अब हम इसमें हमारे पोहे डाल देंगे और पोहे को इन सब चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लें। आप देख सकते हैं, देखने से ही समझ में आ रहा होगा कि हमारे पोहे जो है वो कितने खिले खिले बनने वाले हैं। पोहे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें आधा नींबू का रस डाल देंगे और मिक्स कर दे और उसके बाद इस पर थाली ढक देंगे और लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए इसे अच्छे से पकने देंगे। इसकी एक भाप निकाल लेनी है बस।
तो एक मिनट बाद हम इसे हटा देते हैं। तो रेडी है हमारे पोहे। तो अब इस पर हरा धनिया डाल दें और इसे गर्मा गर्म सर्व करें। तो कैसे लगे आपको आज की ये महाराष्ट्रियन kande pohe की रेसिपी? तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इस रेसिपी को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे आने वाले रेसिपी की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएगी।